Hello everyone, welcome to my channel Flexible Mathematics. I am Hardik Dholakiya and today I am back with a new experiment. So आप सभी लोगों ने 3 idiots मूवी तो देखी होगी। उसमें स्टार्ट में एक सीन था जिसमें ये प्रूव किया गया था कि salt water is a great conductor of electricity. तो चलिए आज उसी एक्सपेरिमेंट को दोबारा प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने Salt Water यूज़ किया है, मूवी में तो कुछ दूसरा ही यूज़ हुआ था। तो मैंने एक ग्लास में लिया है बिस्लरी का डिस्टिल्ड वाटर, एक ग्लास में मैंने लिया है Salt Water जिसमें मैंने ऑलरेडी सॉल्ट डाला हुआ है। This is a battery eliminator which is used to replace the battery. यहाँ पे बीच में एक बजर लिया है और उसके ऊपर एक एलईडी, दोनों को सीरीज में कनेक्ट किया है ताकि हम एक साउंड भी सुन सके और एक लाइट भी देख सके। तो पहले हम क्या करेंगे कि चलिए एक्चुअल साउंड बजर का और एक्चुअल लाइटनिंग देखते हैं एलईडी की, कि अगर इसको डायरेक्टली पावर मिल जाए तो this is the actual sound and actual lightning of the LED. तो पहले इस दोनों वायर के टर्मिनल को मैं नॉर्मल वाटर जो होता है उसमें डालूंगा और देखते हैं कि उसमें से Electricity पास होती है या नहीं होती। तो चलिए ट्राई करते हैं। So as you can see that buzzer is ringing but very low voice is coming and LED is also lightning but that light is also very dim. So electricity is passing but in very low amount. So we can say this, yes, is this normal water is a poor conductor of electricity. Insulator तो नहीं बोल सकते क्योंकि अगर इंसुलेटर होता तो ये साउंड और एलईडी कुछ भी नहीं होना चाहिए, लेकिन थोड़ा अमाउंट पास हो रहा है। So we can say yes that normal water can conduct electricity but in very low amount. But in case of salt water, चलिए इसमें देखते हैं क्या होता है। तो इस ग्लास में मैं दोनों वायर को फिर से डालता हूं और देखते हैं क्या साउंड प्रोड्यूस होता है। So as you can see that actual sound of buzzer and actual lightning of the LED is blinking. So by this experiment we can prove that salt water is a great conductor of electricity. Thank you for watching. Stay tuned. Please share and subscribe my channel. Bye bye.